इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ यह Pulsar 125 है जो की 2023 में लॉंच हुई है E20 मॉडल के तरह तो उसकी अनलोडिंग हो रही है तो अभी यहां पे आपको लगभग तेन दो पाँच गाड़िया देख रही होगी तो काफी चकाचक कंडिशन में गाड़ियां उतर रह सारा कुछ कवरड़ है E20 के बाचिंग पलसर का लोगो और बाइक जो है पूरी तरह से एकदम ब्रैंड न्यू है आपको यहां पर क्या क्या मलता है तो आपको यहां पर सब कुछ देखने को मिल जाता है मैं उनस मैन्वल तूल किट मैडिकिट एंड लैक गार्ड सारी कवर सारे अक्सेसरी आप यहां पर देखने को मिल जाते हैं जो इसमें लगते हैं अब बाइक जो है E20 कंप्रियांड इंजिन के साथ आ रही है यानि BS6 2.0 इसे टेक्निकली BS7 भी नहीं कह सकते हैं इसे BS6 2.0 का हाथ जा सकता है क्योंकि BS7 अभी तक मुझे कहीं भी देखने को न नहीं मिल रहा है नहीं नेट पे और नहीं कंपनी से बता रही है कि यह BS7 है तो भारसरकार की गाइडलाइन के मताबिक यह BS6 2.0 आया है OBD-2 आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है OBD-2A के तहर कंपनी को चेंजिस करने के लिए कहा गया है ताकि जो एक्जॉस से धुआ निकलता है जिसमें जहरीली गैसे सराती है उसे कम किया जा सके तो गाइस I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आप Pulsar 125 लेना चाते हैं जम्चक अचक न्यू मॉडल में तो आप आ सकते हैं यहाँ पर गिरिडी परियाग बचाज में अभी बाइक्स जो है वो अंलूट हो ही रही है तैंक्यू गाइस तैंक्यू वीडियो के लिए बने रहे हैं वीडियो के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें पैल आइकन को जरूर दबाएं और किसी भी बाइक के बारे में अगर जानना हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें मैं आपको जरूर बताऊंगा तैंक्यू गैस तैंक्यू वाजब जरूरा चैनल को